2023 में एक ऐसा दिन था जिस दिन nepal के एक खिलाड़ी ने एक ऐसा खेल खेला था कि पूरी दुनिया के जो लोग हैं उनकी नजर जो है nepal के ऊपर आ गई थी। हाँ, मैं उसी 2023 की बात कर रहा हूं जब nepal क्रिकेट टीम जो है एशियन गेम्स में मैच खेलती है और एशियन गेम्स में मैच खेलने के साथ साथ एक ऐसा रिकॉर्ड बनाती है जो आज तक टी ट्वेंटी I में नहीं बना है। आज तक 300 प्लस टारगेट की मैं बात कर रहा हूं मेरे भाइयों, 300 प्लस टारगेट की, वही दिन के बारे में मैं बात कर रहा हूं। और मैं चाहता हूं कि आप लोग वो दिन को याद करो क्योंकि कल जो है वो मैचेस स्टार्ट होने वाले हैं और nepal के अंदर जो है ऐसे ऐसे टैलेंट भरे पड़े हैं कि वो दिन अगर फिर से कल दोहरा दिया जाए तो काफी ज्यादा दिल को सुकून मिलेगा। क्योंकि वो तो बाहर मैचेस थे, चलो चाइना में खेला गया था, लेकिन कल अपने घर में अगर इस तरह की चीजें होती है तो मैं आप लोगों को एक चीज तो श्योरिटी लिख के दे रहा हूं कि nepal क्रिकेट टीम के जो फैंस होंगे वो बहुत ज्यादा खुश होंगे। इतना प्यार लुटाएंगे प्लेयर के ऊपर कि प्लेयर वो प्यार मतलब कहाँ रखे वो सोच नहीं पाएंगे। मतलब जिस तरह साल 2023 में वो एशियन गेम्स के अंदर dipendra singh airee ने 9 बॉल में 50 रन मारा था, सिर्फ छक्के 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 मार के। मैं चाहता हूं कि वो दिन फिर से एक बार रिपीट हो। सच्ची सच्ची कह रहा हूं मैं, ये दिल से कह रहा हूं कि वो दिन एक बार और रिपीट हो और पूरी दुनिया की नजर जो है nepal के ऊपर जाए। क्योंकि एक चीज मैंने देखा है कि nepal क्रिकेट टीम जब जीतती है तो बहुत सारे लोग तारीफें करते हैं, लेकिन जब हारती है तो भाई यहाँ पे किसी भी लोगों को मैं नहीं देखता हूं साथ में। भाई मेरा एक सिंपल सा फंडा क्या होता है कि अगर आप किसी के खुश में साथ हो ना तो उसके दुख में भी साथ रहो, और nepal क्रिकेट टीम के दुख में मैं साथ था, तो मैं चाहता हूं कि अगर मैं दुख में साथ हूं तो nepal के खिलाड़ी मुझे वो खुशी दे जीत के, वो रन बना के, जिससे मैं अपना सीना चौड़ा करके पूरे इंडिया में चिल्ला चिल्ला के कहूं कि हाँ nepal क्रिकेट टीम के अंदर मतलब ऐसी चीजें हुई है nepal के अंदर आज कि जो मैं कह सकता हूँ दुनिया में कोई कर ही नहीं सकती है। और 300 प्लस रन का टारगेट तो दुनिया में कोई और टीम कर ही नहीं सकती है, वो एक हिस्ट्री बन गया है दोस्तों, तो उसको अब कोई तोड़ ही नहीं सकता है। तो एक चीज हुई है, मैं चाहता हूँ ये चीजें और एक बार हो, और इसलिए मैं कहना चाहूंगा nepal क्रिकेट के खिलाड़ी dipendra singh airee, kushal bhurtel tiger, AnilSah और AasifSheikh, ये चार खिलाड़ियों के जो मैंने नाम लिया है आपको आपके सामने, मैं इन चारों से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि ये कल इस तरह की ही इनिंग खेले। कल kushal bhurtel आके टी ट्वेंटी I के फॉर्मेट में अपना जो दम है, जो जिसके लिए वो जाने जाते हैं किंग भुर्तेल, उस तरह के शॉट्स खेले। पावर प्ले में 6 ओवर में कम से कम 50-60 रन मारे, ताकि namibia की टीम को पैंट में मूतना पड़ जाए। और ये मैं बहुत दिल से कह रहा हूं, ऐसा नहीं है कि भाई मैं ऊपर ऊपर से कह रहा हूं फिर ऐसा कुछ मैं चाह रहा हूं। पावर प्ले का रन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और वो काम kushal bhurtel, AasifSheikh कर लेते हैं। बाई चांस अगर विकेट गिर जाती है तो AnilSah को करना चाहिए वो काम, क्योंकि AnilSah भी ये काम करने के लिए कैपेबल है।
और लास्ट में मैं चाहूंगा अगर nepal क्रिकेट टीम मारी रन, इनके टॉप ऑर्डर बैट्समैन अगर रन मारे मारे, ठीक है, अगर आउट हुए तो dipendra singh airee को फिर मिडिल ऑर्डर में आके वो रन मारना चाहिए। और कम से कम कल nepal क्रिकेट टीम को namibia के अगेंस्ट नहीं भी चलो 300 रन बनाती है, 220-230 रन का टारगेट देना चाहिए, क्योंकि टी ट्वेंटी आई आपका फॉर्मेट है, nepal क्रिकेट टीम का फॉर्मेट है, और टी ट्वेंटी आई में nepal को हराना मतलब आप समझ रहे हो बहुत बहुत टफ है, क्योंकि एशियन गेम्स में जितनी टीमें थी सबसे आप जाके पूछो कि nepal को हराना कितना ज़्यादा मतलब ये था, टफ था, तो कहेगी बहुत ज़्यादा टफ था। इसलिए मैं चाहता हूँ dipendra singh airee, kushal bhurtel, AasifSheikh, AnilSah, KushalMalla, ये सारे खिलाड़ी जो है रन बनाए। बाकी बॉलर की मैं बात करूँ तो SompalKami को जो है वो बॉलिंग में मतलब लाना चाहिए, क्योंकि SompalKami को जो नए लास्ट मैचेस में ड्रॉप कर दिया गया था, मुझे समझ नहीं आया क्यों ड्रॉप किया था, क्योंकि SompalKami तो बेस्ट बॉलर ही थे, मतलब पूरी सीरीज में बहुत अच्छी बॉलिंग की थी, लेकिन उसको लास्ट मैचेस में ड्रॉप कर दिया गया था और बॉलिंग जो बॉलिंग वो नहीं करवाया के सारे ऑलराउंडर को भर दिया गया था। तो मैं चाहता हूँ वो चीज़ें जो है वो गलती जो है नेक्स्ट मैचेस में ना हो और nepal क्रिकेट टीम जो है वो नेक्स्ट मैचेस जीते और बहुत टफ तरीके से जीते, बहुत अच्छे से जीते और अपना ट्रेडमार्क सेट जो है वो करे 2024 वर्ल्ड कप से पहले। बाकी दोस्तों देखो यहाँ पे nepal क्रिकेट की एशियन प्रीमियर जो कप होने वाला है, एशिया प्रीमियर कप, उसको लेके भी जो ग्रुप्स है वो आ गए हैं, तो उसके ऊपर मैं रात को वीडियो बनाऊंगा और मैं बताऊंगा कि क्यों वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी इस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर आप इस तरह की इनिंग देखना चाहते हो। अगर आप मेरे तरह कट्टर फैन हो nepal क्रिकेट टीम के, मैं एक कट्टर फैन बन गया हूँ अभी nepal क्रिकेट का, इंडियन क्रिकेट का मैं एक कट्टर फैन हूँ। तो अगर आप कट्टर फैन हो nepal क्रिकेट के तो वीडियो को शेयर करो, वीडियो को लाइक करो और कमेंट जरूर करना, क्योंकि कट्टर फैन जो है कहीं भी कमेंट करते हैं। मैं मेरा खुद का चैनल है, मेरे पे सब्सक्राइबर है, फिर भी मैं दूसरों के चैनल पे जा जाके कमेंट करता हूँ क्योंकि मुझे अच्छे लगते हैं। और यही है सोशल मीडिया कि भाई आप अपने आप को सेलिब्रिटी नहीं, आप अपने आप को एक ऐसा पोर्ट्रे करो कि भाई आप एक नॉर्मल इंसान हो। बस वही मैं चाहता हूँ आप लोग कमेंट करें, ठीक है। मैं कमेंट का रिप्लाई जरूर करूंगा। वीडियो को शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो।